नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का RP technical study YouTube channel में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में अपन बात करेंगे कि एग्जाम में किन किन बातों का ध्यान रखना है, अर्थात जो आपका टेक्निकल हेल्पर का Pre Exam है उसमें किन किन बातों का ध्यान रखना है। तो इस वीडियो में फुल डिटेल में चर्चा करने वाले हैं, तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिए। जिस दोस्त ने भी अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है वो सभी दोस्त एक बार चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए, साथ ही ऑल नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं कि परीक्षार्थी के लिए महत्वपूर्ण निर्देश कौन-कौन से हैं। तो दोस्तों सबसे पहले से पहले बात करें तो सबसे पहले आपको तिथि, समय व स्थल का ध्यान रखना है, अर्थात जो आपका प्रवेश है उसमें देख लेना है कि तिथि क्या है, समय क्या है, वह स्थल कौन सा है, आपको इसका विशेष ध्यान रखना है। साथ ही आपको जो आपका एडमिट कार्ड है उसके साथ में एक आईडी भी लेकर जाना है। क्या लेके जाना है? एक आईडी लेके जाना है और साथ में फ़ोटो लेकर जाना है, जो कि फ़ोटो इस प्रवेश पत्र पर चिपका कर और वर्तमान में वैध फोटो युक्त एक पहचान पत्र का मूल प्रमाण और उसकी एक फोटोकॉपी साथ में लाना है, अर्थात यह अनिवार्य है। जो आपका आईडी कार्ड होगा, आईडी कार्ड होगा उसका एक फोटोकॉपी भी लेकर जाना है, आपको अनिवार्य तौर पर लेकर जाना है। उसके बाद में बात करें तो आप आईडी कौन-कौन सी ले जा सकते हैं। तो दोस्तों आईडी में जो कि वर्तमान में वैध फोटो पहचान पत्र है, जैसे पैन कार्ड है, पासपोर्ट है, स्थायी ड्राइविंग लाइसेंस है, वोटर कार्ड है, या फोटोयुक्त बैंक पास पासबुक है, या आधिकारिक लेटर हेड पर राजपत्रित अधिकारी द्वारा जारी किया गया हो, तो इनमें से आप कोई सा भी एक ले जा सकते हैं। और साथ ही जैसे यूनिवर्सिटी द्वारा वैध पहचान पत्र, आधार कार्ड, फोटोयुक्त ई आधार कार्ड, कर्मचारी पहचान पत्र, इनमें से आप कोई सा भी लेकर जा सकते हैं, जो कि एक वैध पहचान पत्र होना चाहिए। और इसके साथ में एक आपको फोटोकॉपी भी लेकर जाना है। और दोस्तों यहाँ साफ-साफ दे रखा है कि आप इस प्रवेश पत्र पर इंगित परीक्षा प्रारंभ समय से दो घंटे पहले परीक्षा स्थल पर अवश्य उपस्थित हो, अर्थात आपको दो घंटे पहले ही परीक्षा स्थल पर पहुंच जाना है। उसके बाद में दे रखा है महत्वपूर्ण, अर्थात इंपॉर्टेंट दे रखा है, जिसमें दे रखा है कि प्रवेश पत्र पर परीक्षार्थी द्वारा लगाया गया फोटो एवं हस्ताक्षर ऑनलाइन आवेदन के समय अपलोड किए गए फोटो एवं हस्ताक्षर से मेल खाने चाहिए। ऐसा न होने पर परीक्षार्थी को परीक्षा में बैठने से वंचित किया जा सकता है। उन परीक्षार्थियों के मामले में जिन्होंने अपना नाम बदल लिया है, यदि वे राजपत्रित अधिसूचना या अन्य अपना विवाह प्रमाण पत्र या शपथ पत्र प्रस्तुत करते हैं तो, तो ही उन्हें अनुमत किया जाएगा। तो आपको इस बात का विशेष ध्यान रखना है कि जब आपने फॉर्म अप्लाई किया था तो उस समय जो आपने फोटो लगाया था, एक तो वो लेके जाना है और साथ में हस्ताक्षर भी उसी प्रकार के होने चाहिए, अर्थात इसमें कोई भी गड़बड़ी नहीं होनी चाहिए। आपको फोटो भी वही लेके जाना है और साथ में हस्ताक्षर भी वही करना है। तो इस प्रकार से मुख्य तौर से इस बात का ध्यान रखना है। चलिए अब आगे बात करते हैं कि और कौन-कौन से पॉइंट है जिसका आपको ध्यान रखना है।
तो दोस्तों आगे दे रखा है परीक्षार्थियों के लिए मुख्य अनुदेश, अर्थात इंपॉर्टेंट दे रखा है, जिसमें दे रखा है प्रवेश पत्र प्रोविजनल है, अर्थात परीक्षार्थी को परीक्षा में बैठने से पूर्व अपनी पात्रता के संबंध में संतुष्ट हो, हो जाना चाहिए। किसी भी परीक्षार्थी को प्रवेश पत्र साथ लाए बिना परीक्षा में बैठने की अनुमति नहीं है, अर्थात आपको एक प्रवेश पत्र साथ में लेके जाना है जो कि आपका प्रवेश पत्र है। अब उसके बाद में बात करते हैं कि परीक्षार्थियों को भारत सरकार और स्थानीय अधिकारियों द्वारा निर्धारित सामाजिक दूरी और कोविड नाइन्टीन दिशा निर्देशों का सख्ती से पालन करना चाहिए। क्या करना चाहिए? पालन करना चाहिए। उसके बाद में आपके लिए मुख्य पॉइंट ये है, तीसरा नंबर का है। कौन सा पॉइंट है? तीन नंबर पॉइंट मुख्य तौर से है। तो इसमें क्या क्या दे रखा है? तो दोस्तों यहाँ दे रखा है परीक्षा के दिन परीक्षा परीक्षा केंद्र पर केवल निम्न सामग्री लानी है, अर्थात आपको कौन कौन सी सामग्री लानी है। तो यहाँ दे रखा है प्रवेश पत्र ले, ले, लेकर जाना है जिस पर 3.5 सेंटीमीटर गुणा 4.5 सेंटीमीटर साइज का रंगीन फोटो चिपका हो, अर्थात जो आपने जब फॉर्म अप्लाई किया था उस समय जो फोटो लगाया था वह फोटो लेके जाना है एक साथ में, उसी प्रकार का होना चाहिए। और उसके बाद में बात करते हैं पॉइंट नंबर दो पर, तो नीली स्याही का पारदर्शी बॉल पेन लेके जाना है। क्या लेके जाना है? नीली स्याही का एक पारदर्शी बॉल पेन लेके जाना है। उसके बाद में बात करें तो फोटोयुक्त मूल पहचान पत्र में प्रतिलिपि, अर्थात एक पहचान पत्र उसके साथ में उसकी एक फोटोकॉपी भी लेकर जाना है। उसके बाद में दे रखा है निजी हैंड सैनिटाइजर 50 मिलीलीटर, और उसके बाद में दे रखा है निजी पानी की बोतल व उचित फेस मास्क। तो दोस्तों आपको इन बातों का तो मुख्य तौर से ध्यान रखना है, अर्थात एक से तीन तक के तो मुख्य तौर से ध्यान रखना है, इनको तो लेकर ही जाना है, इन तीन बातों का ध्यान रखना है। उसके बाद में बात कर लेते हैं और पॉइंटों के बारे में। तो दोस्तों उसके बाद में दे रखा है चौथा नंबर का पॉइंट, परीक्षार्थियों को यह सुनिश्चित करना चाहिए कि वे परीक्षा केंद्र पर I R I S scan करवाए और I R I S authorisation code प्राप्त करे। क्या करे? I R I S authorisation code प्राप्त करे। उसके बाद में दे रखा है कि परीक्षा के लिए नियत समय से दो घंटे पूर्व परीक्षा केंद्र पर आवश्यक रूप से उपस्थित हो जावे ताकि सुरक्षा जांच एवं पहचान का कार्य समय पर पूर्ण हो सके। तो आपको दो घंटे पहले ही उपस्थित हो जाना है परीक्षा सेंटर पर। उसके बाद में बात करते हैं पॉइंट नंबर छः पर। तो दोस्तों परीक्षा के दौरान कैलकुलेटर अलग या घड़ी के साथ एवं किताबों, नोटबुकों, लिखे नोट्स, सेलफोन, कैमरा सहित या रहित या अन्य किसी इलेक्ट्रॉनिक्स साधन के लिए प्रयोग की अनुमति अनुमति नहीं दी जाएगी। क्या नहीं दी जाएगी? इसके लिए अनुमति नहीं दी जाएगी। तो इस पर इस बातों का आपको मुख्य तौर से ध्यान रखना है। उसके बाद में बात करते हैं तो पॉइंट नंबर सात पर। तो दोस्तों पुरुष परीक्षार्थी आदि बाँ का shirt, T shirt, kurta, pant, pyjama।
एवं हवाई चप्पल अर्थात स्लीपर पहनकर आएंगे। क्या करके आएंगे? आधी बाँह का शर्ट होना चाहिए या टी शर्ट हो या फिर आप कुर्ता पहनते हो तो वो होना चाहिए आप बाजू में। उसके बाद में बात करें तो पजामा होना चाहिए, पैंट या पजामा दोनों में से एक चलेगा। आप अगर जीन्स पहन के जाते हो तो जीन्स नहीं चलेगी, जीन्स नहीं चलेगी। आपको या तो पैंट पहन के जाना है या पायजामा पहन के जाना है। उसके बाद में बात करें तो जूते नहीं चलेंगे, आपको केवल हवाई चप्पल पहन के जानी है। क्या पहन के जानी है? हवाई चप्पल या स्लीपर पहन कर आएंगे तभी उनको अनुमति दी जाएगी। उसके बाद में दे रखा है महिला परीक्षार्थी सलवार सूट या साड़ी, हवाई चप्पल, स्लीपर पहनकर एवं बालों में साधारण रबड़ बैंड लगाकर आएंगी। उसके बाद में दे रखा है इससे सुरक्षा जांच में सहयोग मिलेगा। साथ ही महिला परीक्षार्थी लाख या कांच की पतली चूड़ियों के अलावा अन्य कोई जेवरात पहनकर नहीं आएगी। तो इन बातों पर आपको मुख्य तौर से ध्यान रखना है। उसके बाद में दे रखा है कि परीक्षार्थियों परीक्षार्थी परीक्षा केंद्र में किसी भी प्रकार की घड़ी, धूप का चश्मा, बेल्ट, हैंडबैग, एयरपिन, ताबीज, केप, हैट, स्कार्फ या स्टॉल पहनकर परीक्षा में शामिल नहीं होंगे। तो इन बातों का मुख्य तौर से आपको ध्यान रखना है कि आपको टी शर्ट या पजामा पहनकर, टी शर्ट व पजामा पहनकर जाना है, साथ ही आपको चप्पल पहनकर आनी है। उसके बाद में बात करें पॉइंट नंबर आठ की, तो दोस्तों परीक्षा केंद्र में किसी भी परीक्षार्थी को प्रवेश समाप्ति समय पश्चात किसी भी दशा में प्रवेश नहीं दिया जाएगा। तो दोस्तों इस बात का आपको मुख्य तौर से ध्यान रखना है कि जब आपका एंट्री का टाइम पूरा हो जाएगा तो उसके बाद में आपको एंट्री नहीं मिलेगी, इसलिए आपको समय से पहले ही एंट्री ले लेनी है। क्या कर लेना है? आपको एंट्री समय पर ही ले लेनी है। तो इस बात का आपको मुख्य तौर से ध्यान रखना है। उसके बाद में दे रखा है परीक्षार्थी परीक्षा कक्ष में अपने लिए निर्धारित सीट पर ही बैठे, अन्य सीट पर बैठने पर उनकी अनुपस्थिति दर्ज की जाएगी। क्या की जाएगी? अनुपस्थिति दर्ज की जाएगी। उसके बाद में दे रखा है परीक्षा समाप्त होने पर ही परीक्षार्थियों को अपनी सीट छोड़ने की अनुमति होगी। पॉइंट नंबर ग्यारह दे रखा है परीक्षा के दौरान किसी अन्य परीक्षार्थी के द्वारा प्रतिरूपण अथवा किसी भी प्रकार के अनुचित साधन का प्रयोग करने पर परीक्षार्थी के विरुद्ध राजस्थान सार्वजनिक परीक्षा अर्थात भर्ती में अनुचित साधनों की रोकथाम के अध्युपाय अधिनियम 2022 के प्रावधानों के अंतर्गत कार्रवाई की जाएगी। क्या की जाएगी? कार्रवाई की जाएगी। उसके बाद में पॉइंट नंबर बारह दे रखा है, निगम के निर्देशों का उल्लंघन करने पर परीक्षार्थी के विरुद्ध उसकी परीक्षा रद्द करने और भविष्य में निगम की किसी भी परीक्षा में बैठने से रोकने की दंडात्मक कार्रवाई की जा सकती है। तो इन बातों का आपको मुख्य तौर से ध्यान रखना है। उसके बाद में दे रखा है कि परीक्षा के संबंध में किसी भी प्रकार का यात्रा भत्ता अथवा अन्य खर्चे नहीं दिए जाएंगे। क्या नहीं दिया जाएगा? आपको किराया केवल आपका ही होगा, उसमें किसी भी प्रकार की यात्रा का भत्ता या अन्य खर्चे आपको नहीं दिए जाएंगे। आपके खुद के पैसे से आप यात्रा कर पाएंगे। उसके बाद में दे रखा है कि परीक्षार्थी को अपने स्वयं के खर्चे पर परीक्षा में उपस्थित देनी होगी, अर्थात आपको खुद के खर्चे पर ही आपको एग्जाम सेंटर पर आना होगा। उसके बाद में दे रखा है कि परीक्षार्थियों की सुविधा के लिए ऑनलाइन परीक्षा प्रश्न पत्र का नमूना विभाग की जो वेबसाइट दे रखी है उस पर आप देख सकते हैं। उसके बाद में दे रखा है कि इसकी जो वेबसाइट है energy dot Rajasthan dot government dot in, इस पर दिनांक ग्यारह पाँच दो हज़ार बाईस से, कब से, ग्यारह पाँच दो हज़ार बाईस से उपलब्ध रहेगा, जिसका अभ्यास करें परीक्षार्थी परीक्षा प्रक्रिया से भलीभांति अवगत हो सकेंगे। और उसके बाद में दे रखा है कि परीक्षा दिनांक सत्र केंद्र में परिवर्तन की किसी प्रार्थना पर विचार नहीं किया जाएगा, अर्थात आपका जो परीक्षा सेंटर है तो उस पर परिवर्तन की किसी प्रार्थना, अगर आप प्रार्थना करते हैं तो इस पर कोई भी विचार नहीं किया जाएगा। तो दोस्तों आपको इन बातों का मुख्य तौर से ध्यान रखना है। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिए। जिस दोस्त ने भी अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है वो सभी दोस्त एक बार चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए, साथ ही ऑल नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लीजिए, जिससे कि आगे के सभी नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thank you.